उन्ची आवाजी बलू हालेलुया भजन सहीता 32 उसकी आठ और नो आयत मैं पहले नो पड़ूँगा फिर आठ पड़ूँगा तुम खोड़े और खचर के समान ना बनो जो समझ नहीं रखते उनकी उमंग लगाम और रास से रोकनी पड़ती है नहीं तो वो तेरे वश में नहीं आने के अपनी पड़ोसी को बलो घोड़े और खचर के समान तुम मत बनो जो समझ नहीं रखते परमेश्व कहता उनकी जो उमंग है वो लगाम के साथ क्या करनी पड़ती है रोकनी पड़ती और इशुमसे नहीं कहा तुम घोड़े और खचर के समान मत बनो इससे पहले कि आपका ले हैंड हो और आज आप पवितरात्मा से भर के वापिस जाएं एक रुकावट है स्पिरिट में जो आपको दूर करनी है और ये वचन आपकी हल्प करेगा उस रुकावट को फिनिश करने के लिए एक रास्ता है जो परमेश्वर ने आपके लिए ठहराया है एक वो रास्ता जो आपके लिए अनॉइंट किया गया है वो मंजिल जो परमेशोर ने आपके लिए रखी है और उस मंजिल तक पहुंचने के लिए एक रास्ता है जो आपके लिए ठहराया गया है और वो रास्ता हर एक बंदे के लिए उसका तरीका अलग-अलग है रास्ता जीजस क्राइस ही है लेकिन जीजस क्राइस ने बाइबल कहती है आप सब को अलग-अलग मर्जी के साथ और अलग-अलग योजना के साथ अपने पास बुलाया है बाइबल कहती परमेशों ने कहा तुम घोडे और खचर के समान मत बनो जिनकी उमंग को लगाम के साथ रोकना पड़ता है अपने पडोसी को बोलो घोड़े के समान, खचर के समान नहीं बनना आमें यहवा परमेश्वर ने कहा योना नभी उठ और जाके नीनवे को जा और वहाँ जाके लोगों को प्रीच कर और बता और मेरा रास्ता, मेरे वचन उने बता क्योंकि मैं उनको नाश करने वाला हूँ बाइबल कहती है योना नभी उसकी पहली बाप को उसकी पहली आयत को पढ़ेंगे उसने कहा जाकर नीनवे को जा और उसके विरुद पर चार कर क्योंकि उसकी बुराई मेरी द्रिष्टी में बढ़ गई है प्रम्तु योना योहवा के समुक से तर्शीश को भाग जाने के लिए उठा और यापो नगर को जाकर तर्शीश जाने वाला एक जहाज पाया और भाड़ा देकर उस पर चड़ गया और उसके साथ होकर योहवा के समुक से ताकि वो तर्शीश को चला जाए अगर परमेशो ने उसे गुजरात जाने के लिए बोला तो वो मेघाले जाने के तयारी कर रहा था अगर कश्मीर जाने के लिए परमेशो ने बोला तो वो कन्या कुमरी जाने के तयारी कर रहा था और वो परमेशो से भागा और जिस समुंदर में वो सफर कर रहा था उस नाव को उस समुंदरी जहाज को परमेश्वर ने एक लहरों में फसा के एक तुफान में फसाया और जब सब मरने लगे तो सब ने चिठ्थी डाली कि यह मुसीबत किस वज़ा से हम पे आई है और जठ्थी योना के नाम के निकली योना को उठाया गया वो सो रहा था कि तेरे नाम पे जठ्थी निकली है क्या बात है उसने बताया कि मैं यहवा के समुक से भाग आया हूं परमेशो रहे तो मुझे कहीं और जाने के लिए बोला था लेकिन मैंने परमेशो की आवाज को नहीं सुना और मैं प्रभू के सामने से भाग आया हूँ परमेशो ने मुझे नीन में जाकर लोगों को बचाने के लिए बोला था लेकिन मैं वहाँ जाना नहीं चाहता था इसलिए मैं भाग आया हूँ उन्होंने का तेरे कारण ये भी पत्ती पड़ी योना ने का हाँ मेरे कारण पड़ी है और अगर तुम मुझे उठाकर समुंदर में फैंक दोगे तो अभी समुंदर की लहरे जो होगी वो शान्त हो जाएगा और जब उन्होंने योना को फैंका लहरे शान्त होई बाइबल कहती है जब योना डीप समुंदर के अंदर चला गया जब अंदर भी समुंदर के पहाड होते हैं अगर आपको मालूम हो तो Mount Everest से भी उंचा पहाड समंदर के नीचे तो Bible कहती है वो समंदर के नीचे जब वो मूर्चा खाने लगा जब वो मरने लगा तो परमेश्वर ने एक मचली को ठहराया एक वेल ने उसे निगला और Bible कहती ही वो मचली के पेट में तीन दिन और तीन रात रहा और अंदर से परमेश्वर के विश्वर के पास प्रार्थना करता रहा क्योंकि उसे मालूम था कि परमेश्वर ने उसे एक और मोका दिया है और बाइबल कहती परमिश्वर ने फिर मच को उस वेल को आग्या दी उसने जा कर उसे किनारे पर उगल दिया वहां से वो तीन दिन के मारक पर उसी नीजवे को गया और उन लोगों को बचाया, प्रीच किया उन्होंने मन फिराया और सारे के सारे लाखों लोग बचाए गए जो काम परमेशोर ने करना था वो हुआ अब बाइबल कहती जब प्रभु ईश्य मसी ने योना के बारे में बोला तो परमेशोर ने कहा जैसे योना तीन दिन रात जल जन्तू के पेट में रहा उसी तरह मैं भी हूँ परमेशोर ने योना नभी के साथ अपने तुलना किस लिए की आज कौन सा दिन है जब जीजस क्राइज स्वरट पे गए हां क्या बोलके गए थे आपको आज खड़ेओ के वचन सुनें क्या बोलके गए थे कि जाओ क्या करो सब जातियों को क्या करो पुराने टाइम में कोई-कोई नभी होता था परमेशोर जिससे बात करते थे जिस पर आत्मा उतरता था वही बलेस होता था वही परमेशोर को जानता था पबलिक शकल देखती थी उसकी और अब घूपसूरती क्या है परमेशोर ने कहा जब जीजस क्राइस्ट मर के जी उठे तो अब आपको याजकों के पास आकर पाप माफ करवाने की जुरूरत नहीं योगि आप खुद एक याजक हैं खुद एक राजा हैं और हमारा महायाजक प्रभी यिश्यमसी इस बात को समझे के नहीं अब जिस तरह परमेश्वर योना को देखते थे और योना को देखकर बोलते थे कि योना मैं ये चाहता हूँ कि वो देश बचाया जाए तो कि उनको किसी चीज़ की नॉलेज नहीं वो पाप में तो हैं लेकिन अगर तो जाएगा तो उन्हें प्रीच करेगा तो वो लोग बच जाएंगे योना और योना थोड़ा ड्रामा करके गया लेकिन गया जरूर मैं आपको इसलिए ये बात बता रहा हूँ क्योंकि जब परमेश्वर भविश्य दक्ताओं को कोई बात बोलता था तो परमेश्वर जब वो बात को नहीं सुनते थे तो लगाम के साथ जब घोड़ा मुड़ता नहीं इशारे में तो क्या करनी भी लगाम खीचनी पड़ती उसकी और लगाम कहां होती उसकी नाक के अंदर जब लगाम खीचती है तो नाक में चोट लगती है उसके उसको दर्द होता है नाक के अंदर उस दर्द से बचने के लिए फिर वो लगाम की बात को सुनता है और जहां लगाम बोलती है फिर वो वहाँ जाता है परमेशो ने का तुम घोडे मत बनो कि जब मैं तुमको बोल रहा हूँ क्योंकि अब योना का टाइम चला गया अब तुम सब योना नभी हो तुम सब बत्रस हो तुम सब पॉलूस हो तुम सब प्रेरित हो तुम सब चेले हो तुम सब विश्वासी हो आमेनोचे वला चाहिए चर्च अब ध्यान से समझना है क्यूं तुम मुश्किल में हो क्यूं तुम ट्रबल में हो क्यूं लोग श्राब के नीचे हैं क्यूं उनकी लाइफ में वो नहीं है जो होना चाहिए क्यूं क्यों क्योंकि परमेश्वर की बात को तुम समझे नहीं उसने कहा योना जा और लोगों को बचा मैं ये बात पूछना चाहता हूँ जब येश्यमसी आज के तिन स्वरग पे गए थे तो आपको कौन सी बात बोलकर गए थे कौन सी बात बोलके गए थे, क्या बोलके गए थे, बोलो उंची आवास में, उंची नहीं आई आई आवास, बोलो क्या बोलके गए थे, बोलो जाओ, क्या बोलके गए थे, अब पूछो अपने पडोसी को, तुम जाते हो के नहीं, तुम जाते हो लेकिन अपना राज्य स्थापित करने के लिए कुछ अपना फाइदा ढूंडने के लिए तुम जाते हो लेकिन सिर्फ फॉर्म वले लोगों के पास ताकि तुम्हें वीजा मिल जाए तुम जाते हो सिर्फ अमीरों के पास, तुम जाते हो सिर्फ अपने सवारत के लिए उसने कहा जाओ और सुसमाचार सुनाओ आज कलीसिया बिमारियों में और श्रापों में नहीं होती अगर उसने परमेश्वर की इस आग्या को पूरा कर दिया होता तो यब योना ने परमेश्वर की आग्या पूरी नहीं की तो परमेश्वर ने क्या किया लगाम खीची, खीची के नहीं वो मौत के मूह में गया, पूरी ड्रामे बाजी वहां पे चली उसी तरह से बाइबल कहती है जब आप लोग परमेशों की आज्याओं को नहीं सुनते और जो सीधा रास्ता परमेशों ने आपके लिए ठहराया है आप उस पे नहीं चलते फिर वो लगान को खीचता है हम emotional trouble में चले जाते हैं husband में problem शुरू हो जाती wife में problem शुरू हो जाती बच्चों में problem शुरू हो जाती finance बिगड़ना शुरू हो जाता है सेहत खराब होनी शुरू हो जाती हम सुचते हमने क्या नहीं किया क्या गलती हो गई हमसे तो कि Bible कहती है आप लोग सू समाचार सुनाने के लिए चुने गए हो परमेश्र की रूहों को बचाने की इच्छा आज भी वैसी है बलकि और बढ़ चुकी है उसने योना को कहा जा और लोगों को बचा और अब युश्यमसी आपको कुछ वोल के गए हैं जो आप भूल गए हो हमें लगता है मुझे बेबी चाहिए मुझे चर्च जाना है मुझे बरकत चाहिए मुझे चर्च जाना है ये तो बहान है चर्च आने का उसका असली मकसद है आप लोग रूहों को बचाओ तोकि उसने कहा जाओ और सुसमाचार सुनाओ सब जातियों के लोगों को छेला बनाओ सब बातें उन्हें मानना सिखाओ और देखो जगत के अंतक मैं तुम्हारे साथ हूँ लेकिन मैं वही पूछ रहा हूँ जब योना नहीं गया तो परमेशो को लगाम लगानी पड़ी जब आप नहीं जाएंगे तो फिर वो क्या करेगा लगाम लगाएगा यह लगाम मेरी लाइफ में लगी रही है मसी के शुरुवाती दिनों में मेरा मकसद सिर्फ चन्याई पाना था कहीं ना कहीं से रोजे रखके प्रेयर करवाके, क्रूसेड करवाके मैं हील हो जाओं लेकिन मेरा मकसद वो नहीं था जो परमेश्वर ने जिसके लिए मुझे बुलाया था रूहों को बचाना जब मेरा मकसद सेट हो गया मुझे मालूम हो गया कि मैं असल मेरा काम रूहों को बचाना है, मेरी प्रॉब्लम्स जा चुकी थी, फिनिश हो चुकी थी आज वो दिन है जब प्रभी यिश्यमसी ने आपको बोला था कि जाओ योना की तरह बोला था जाओ जीजस ने बोला तो कहीं और है लेकिन आप कहीं और गए तो यिश्यमसी ने हार एक के लिए मगर मचली ने ठहराई वो लगाम कहींचता है आप सब की अलग-अलग तरीकों के साथ और जो आत्मिक जन होता है वो इस लगाम को समझता है कि क्यों मेरी लाइफ में ये प्रॉब्लम है उसने अबराहम की और देखा और अबराहम की और देखकर उसने क्या देखा कि Abraham एक समय था जब मुझसे प्यार करता था सबसे अधिक लेकिन एक समय आ चुका है जब Abraham अपने बेटे से मुझसे भी ज़़ादा प्यार करने लगा है और परमेश्व ने उसकी लगाम खींची और कहा, Abraham, Abraham अपने बेटे को जिससे तुप प्यार करता है मेरे लिए बली कर दे अब परमेशोर इंसानों की बली नहीं लेता था लेकिन अबरहम फिर भी उसको बिठा कर बली करने के लिए चला और जब वो चलता जा रहा था एक-एक कदम उसका प्यार उसके लिए खतम होता जा रहा था और परमेशो का प्यार वापिस आता जा रहा था जब ये प्यार वापिस आ गया परमेशो की लगाम खिजने से और वो लड़का चढ़ाने लगा बली तो परमेशो ने का रुख जा अब मैं जान चुका हूँ तो मुझसे प्यार करता है हालिलूया आप इससे प्यार करते हैं अपने बिजनस से आपका बिजनस फिर डेंजर पोजीशन में आ जाएगा एक तिन अपनी वाईव से, प्रभू से भी ज़्यादा अपने हस्बेंड से, अपने बच्चों से अपने फाइनेंस से, अपने शरीर से समाज से, अपनी पुजीशन से अपनी इज़त से परमेश्व के सामने किसी भी चीज को मत रखना नहीं तो परमेश्व लगाम खीचेगा और लगाम खीच के फिर आपको सीधा करेगा और अगर आप सीधे-सीधे अच्छे घोड़े की तरह चलते जाएंगे, वह आपकी लगाम नहीं खीचेगा आप सीधा-सीधा चलते जाएंगे आप वही वही रास्ता फॉलो करते जाएंगे जहां जीजस ने आपको जाने के लिए बोला है आप सूसरमाचार को सुनाएंगे आप डरेंगे नहीं, घबराएंगे नहीं, अपने माता, पिता, भाई, बहन, अपने बच्चे, अपना कारोबार, अपना शरीर, अपने लोगों से अधिक प्रभू से प्यार करेंगे, आप सीधा चलते जाएंगे, उसको लगाम खिंचने की जुरुत नहीं पड़े, आप रेवलेशन आगया, कि अपनी रेवलेशन से वो फूल ना जाए, परमेशर ने उसको शैतान, शैतान उसके पीछे लगा दिया, उसको मुक्के मारे, यानि कोई शरीरी कष्ट पॉलूस को था, जो उसने का, प्रभू ये शरीरी कष्ट मेरे लिए क्यू है, परमेशर मेरे अनुगरही तेरे लिए काफी है, मेरी सामर्त निरिपलता में सिद्ध होती है, अब मैं इस निरिपलता में तुम्हे बढ़ाऊंगा, बस चलते जाना, आगे बढ़ते जाना, हालिलूया, परमेशर आपको इन पंगों में कई बार लेके जाता है, ताकि आपको ये ची चाहिए, नहीं तो मुश्किल किसको है, उनी लोगों को, क्योंकि वो नहीं समझे कि क्राइस्ट में उनका जनम किस लिए हुआ है, पहले नभी होते थे, नभीयों को परमेशर बोलता था, मूसा को बोलता था, नभीयों को बोलता जाओ ये काम करो, जी उठने के बाद परम समाचार सुनाओ, तुमको कहा खुदा ने, तुमको, तुमको, तुमको कहा खुदा ने, आमें, स्वरगदूत आया जक्रिया के बास, जक्रिया तरी प्रार्थना सुन ली गई है, बुढ़ापे में तेरे बेटा होगा, तरी पत्नी जो बांच कहलाती है, वो पुत्र जने और सुसमाचार सुनाने को भेजा गया हूं देख जिस दिन तक ये बाते पूरी नहीं होंगी तो गूंगा रहेगा और बोल नहीं सकेगा तो ने इसलिए कि तुने मेरी बातों की जो समय पर पूरी होंगी विश्वास नहीं किया परमेशों ने बताया यह करिया यह सीधा सीधा रास्ता है चलने का इधर कहता नहीं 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 यह हो इनी सकता मेरी तो पत्नी बहुत बूड़ी है और मैं बड़ा बूड़ा हूं अब स्वरगदूत कहता अब तु गूंगा रहेगा को कि मुझे तेरी लगाम खींचनी पड़ेगी ताकि तु बोल बोल करकि मेरी हो नहीं सकता कहीं सचमुच अपनी पत्नी को बांज न कर दे इसलिए तेरी लगाम को मैं खींचूंगा और तेरा मूं बंद रखूंगा त अब यह फैसला आप लोगों को करना है कि लगाम खिजवा के परमेशों का काम करना है कि सीधे सीधे करना है हालेलुया क्योंकि परमेशों ने कहा मैं तुम्हें बरकत देना चाहता हूं आप भी की प्रेयर है मुझे बरकत मिले आप भी की प्रार्षन है मैं छुटकारा पा सब्सक्राइब उत्तम घराना दोंगा सब कुछ तेरी लाइफ में उत्तम दूंगा जो तुम मांग रहा है तूझे मेरी सेवा करनी होगी तुम्हीं याज़द बनना होगा हालिलुया जब एक व्यक्ति कहीं दूर जाने को होता है फ्लाइट पकड़नी है ट्रेन पकड़नी है और उसका बड़ा करीबी उसके पास आया और ट्रेन चल पड़ी तो उसको मालूम है कि अब ज़्यादा बाते करने का टाइम नहीं वो बड़ी important important बाते उसको याद करवाते है कि ये काम कर लेना ये काम जरूर करना ये काम बहुत जरूरी है जब Jesus Christ स्वरक पे चट रहे थे तो वो लाखों बाते बता सकते थे लेकिन उन्हें important most important बात आपको बोली जाओ और सू समाचार सुनाओ सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ किसी का मूँ देखकर मट डरो उन्हें बताओ Jesus Christ धरम और जाद को बदलने नहीं आए जीवन बदलने के लिए आए लोग बदलेंगे तुम ब्लेस होगे ईशु के नाम हालेलूया हालेलूया अपने पडोसी को बलो तुम खोड़े और खचर के समान मत बनो आमे अब आप इस बात को समझेंगे कि परमेश्वर ने योना को छोड़ा नहीं और लगाम के साथ उसको खीच के लेके आए आप भूल जाओ आप लाखों खड़े हो आप सोचो खुदा आप से बात कर रहा है सिरुफ और ये सोचो कि आपको परमेश्वर ने एक मकसद दिया है अपने पास बुलाने का एक कारण है वो कारण है लोगों को बचाना रूहों को बचाना मरे मरते हुए नशे वाले लोगों को बचाना उनको यूश्व मसी के पार में बताना स्वरक राज्य का वारिज बनाना ये आपका मकसद है आज के आप नभी हैं आप आज के याजक हैं आज के आप विश्वासी हैं आज के पासर हैं आज के पेरित हैं अमें अब ये सोचलो कि आपको लगाम के साथ चलना है कि आपको सीधा चलना है तीन तरह की situation होती कई लोग होते हैं वो लगाम के साथ नहीं चलना चाहते उनको मालूम है कि मैं जो खुदा की बास से इधर उधर हूँगा तो वो फिर से मुझे खीच के ले के आएगा मुझे दूख होगा दर्द होगा घूम फिर के फिर वही बोड के नीचे मैं आऊँगा वही उंट पहाड के नीचे आएगा तो उससे अच्छा ये है मैं अच्छी तरह से चलूँ एक वो लोग होते हैं एक वो लोग होते हैं जो अच्छी तरह से नहीं चलते और परमेश्व लगाम खींच के वो आपकी नब्ज को जानता है उसे मालू में आप अपने एक लौते बेटे से बहुत प्यार करते हो वो जानता है कि आप अपने हस्बेंड से अपने बिजनस से बड़ा प्यार करते हो फिर वो उन चीजों को खींचने की कोशिश करता है वो खींचता है आपको ताकि आप लोग समझें कि मुझे पहला स्थान जो है वो परमेश्व को ही देना है कितने मेरी बात समझ रहे हैं फिर तीसरे तरह के लोग वो होते हैं जो इन चीनों के कारण भी नहीं समझते और परमेश्वर से दूर होते जाते हैं इन चीनों के द्वारा भी वो नहीं समझते कि परमेश्वर हमारी लाइव से क्या चाहता है और फिर वो हेल के लिए वो नरत के लिए तयार होते हैं जो उनके लिए और शैतान के दूतों के लिए तयार किया गया है क्योंकि परमेश्व जबर्दस्ती नहीं करता वो एक लेवल तक आपको समझाने की कोशिश करता है जब वो देख लेता है वो उस लेवल से नहीं समझते वो आपको छोड़ देता है और सुना मेरी बात जब आपकी लाइफ डेडिकेट हो जाएगी क्रिश्चन कामों के लिए सुसमाचार के लिए आपको मालूम है कि मेरी लाइफ स्मर्पित हो रही है वो आपको चंगा भी कर देगा आपकी हस्बंड को भी चेंज कर देगा वाइफ को भी कर देगा बच्चों के दिमाग को चेंज कर देगा फाइनेंस को भी बदल देगा सारी सिचुएशन चेंज हो जाएगी इश्च के नाम में आप देखेंगे हर वो सिचुएशन जो आपको तंग करती आई वो फिनिश होगी और शैतान के सारी योजने नाश होगी आप देखेंगे अपनी लाइफ में दुश्मन शर्मिंदा होगे आपके सामने मेज भी चाहोगा लाइफ के और बेस्ट वस्तू उसके उपर होगी आमें आमें अब इस सीजन आपके हाथ में आपको लगाम के साथ चलना है हर टाइम की वो आपके लगाम खीचे आपको निराश करें और फिर आप सीधे रास्ते पे चलें कि आपको सीधा ही सीधा सीधा चलना है ये आपने फैसला करना है भागना मत एक बड़ी बरकत है आपके परिवार के लिए रखे, आपके लिए रखे भागना मत जब फौजी जाता है न सामने दुश्मन होता है उसे मालूम हो बढ़ा है के छोटा है वो भागता है उसे मालूम है पीछे मुड़ूंगा तो मौत भी है और बेजती भी अब आगे बढ़ना है, that's it घरवालों को याद ज़्यादा करूँगा तो ना उनके काम आऊँगा ना अपने दुश्मन को मार पाऊँगा एक ही जगा कॉंसेंट्रेशन के साथ वो करता है जीता है और वापिस आता है घर पर स्वागत भी होता है, सरकार भी स्वागत करती देश भी स्वागत करता है आमें जो आत्मिक sensitive लोग हैं, जो समझदार लोग हैं वो समझ जाते हैं, कि मेरी लाइफ में यहां पर पर्मेशोंने लगाम खिंची मेरी लाइफ में यहां पर परमेश्वर ने मुझे मुक्का मारा है मेरी लाइफ में यहाँ पर परमेश्वर ने ये काम किया है तो मुझे क्या करना है आमें आपको सीधे होके चलना है उसने आपको खास मकसद के लिए बुलाया है best partners, best लोग आपकी life में आने का इंतजार कर रहे हैं आप जैसे इस रास्ते पे चल पड़ेंगे Bible कहती है कि परमेश्वर के मार्गों में उत्तम पदार्थ पाए जाते हैं आप देखते हैं लोगों की marriage सारी उमर सेटिंग नहीं होती उनकी रोज छितर पनीर की रोटी खाते हैं जिसमें छितर भी होते हैं और पनीर भी होते हैं दोनों तरह की रोटी होती हैं छितर भी होते हैं सासाथ पनीर भी होते हैं क्योंकि वो जो marriage partner है उन्होंने परमेश्वर के रास्तों पर चल कर नहीं पाया है और परमेशन ने कहा मेरे मार्गों में उत्तम पदार्थ पाए जाते हैं जब तुम मेरे मार्ग पे चलेगा तो उत्तम पदार्थ तुम्हें मिलेंगे तुम्हें पाटनर उत्तम मिलेगा बिजनस उत्तम, देश उत्तम, फाइनेंस उत्तम, चर्च उत्तम, बच्चे, हस्बेंट, वाइव, सब कुछ उत्तम लेकिन उसने एक और कंडिशन रखी है कैता मेरा रास्ता कैसा है? तंग है, संक्रा है, तंग है, मुश्किल से तुम्हें जाना पड़ेगा और थोड़े हैं, जो इसे पाते हैं लेकिन दूसरा रास्ता खुला है वेबीचार का रास्ता ओपन है और बहुत होंगे जो उस रास्ते पे चलेंगे लेकिन तंग रास्ते पे उसने कहा, बहुत थोड़े हैं, जो इस रास्ते पे चलेंगे और उत्तम पदार्थ अगर किसी ने पाए हैं तो तंग रास्तों में पाए हैं आलिलुया जस्ट आपको परमेश्व को बोलना है परमेश्वर मैं तरे काम करने के लिए तैयार हूँ मैं वो बंदी नहीं हूँगा जिसकी लगाम खिचनी पड़े मैं सीधा सीधा तेरे रास्तों पे चलूँगा सीधा सीधा तेरे रास्तों पे चलूँगा आमें आमें आप डॉक्टर हैं डॉक्टर बनना चाहते हैं आप भी ये प्रार्थना कर सकते हैं आप इंजीनियर हैं या बनना चाहते हैं आप भी ये प्रेयर कर सकते हैं, आप पॉलिटीशन हैं या बनना चाहते हैं, आप भी ये प्रेयर कर सकते हैं, आप पास्टर हैं, आप कोई भी हैं, परमेशो की सेवा सब के लिए है, मैं सारा दिन डॉक्टर से बात नहीं करता हूँ, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं करूँगा जो आज के तुने 2000 साल पहले कहा था कि जाओ और सुसमाचार सुनाओ सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ मैं इस बचन को पूरा करूँगा आमें आमें और बाइबल कहते हैं जब उन लोगों ने मन फिराया तो परमेशुर आनन्दित हुआ वो नहीं चाता कोई भी नाश हो लोग बोलते हैं परमेशुर कहा है जब हॉस्पिटल में लोग मरते हैं जब उनके लोते बच्चे मर जाते हैं जब उनके हस्बंड जवानी में वाइब्स मर जाते हैं तो बोलते हैं कि परमेशुर कहा है अरे परमेशुर ने उसे नहीं किया Bible कर दी शेटान घात करने के लिए और नश्ट करने के लिए आए आप जब message देंगे Jesus Christ का कि वो धरम और जात को बदलने नहीं आया वो जीवन बदलने के लिए और आप जाएंगे hospitals में जाएंगे malls में जाएंगे लोगों के घरों में, रिष्टेदारों में आप जाएंगे तो आप ये message देंगे और खुदा इसकी बरकत आपको देगा मत सोचो आपको खड़े-खड़े बरकत मिलेगी मैंने कली सियाओं में लोगों को 40-40 साल जाते देखा ना तो उनकी बिमारियां गई है ना तो उनकी मुश्किले गई है ना उनके परिवार बतले जो कुछ है वही है क्यों? तो कि वो सेवा में नहीं है ना ही उनका पास्टर उनको चैलेंज करता है ना ही उनकी चर्च उनको चैलेंज करती है सेवा के लिए तोगि वो खुद चर्च हो के सेवा में नहीं हालेलोया हम एक सीरियस बिजनस में जो खुदा ने हमें दिया है वो पैसे कमाने का बिजनस है रूहों कमाने का बिजनस उसने का मैं तुम्हें रूहों को पकड़ने वाला बनाऊंगा मनुष्यों को पकड़ने वाला बनाओ इस साल के अंत में आपका रिपोर्ट कार्ट जब मांगा जाएगा जो हर क्रिस्मिस पर आपसे मांगा जाता है कि कितनी रुएं बचाई हैं पूरा साल तब शर्मिंदा होके आँखे नीचे करके हाथ नीचे करके खड़े होने की जुरत नहीं आपसे काम करना शुरू करो जून चड़ने वाला है सबसे गरम महीना चड़ने वाला है आत्मा में सबसे गरम हो जाओ शैतान पर हथोड़े मारो उसे लोगों से निकालो आपके घरों से परमेशन निकाल देगा उसे वो आपके घरों से क्यों नहीं गया वोगि आपने लोगों से उसे कभी नहीं निकाला आपने चैलेंज कभी लिया ही नहीं आपने कभी चनोती ली नहीं आपने कभी परमेशन के वचन को सीरियस लिया ही नहीं इससे पता जलता है कि अगर हम ये वचन को भी सीरिस नहीं लेते, तो healing के वचन को भी अपनी life में पूरा होते हुए कैसे मानेंगे, कैसे विश्वास करेंगे वो चंगा करता है, कैसे विश्वास करेंगे वो छुडाता है, कैसे विश्वास करेंगे धर्मी का वंश बचाय जाएगा वो हमारे बच्चों को बचाएगा अगर हम उसके एक वचन को पूरा नहीं करते तो आप घरों में काम करते हैं आप बॉस हैं आप छोटे हैं आप बड़े हैं कोई माइन नहीं करता जस बोलो और उसने कहा तुम्हें बोलना नहीं आता तो भी परवा मत करना मेरा आत्मा तुम्हें बताएगा क्या बोलना है मेरा आत्मा तेरे साथ होगा मैं आपको एक ऐसा रास्ता बता रहा हूँ जो आपको जल्दी आशिश की और ले जाएगा जल्दी आपको बर्कत देदेगा आमें क्योंकि लोग इसे seriously नहीं लेते आप मुस्ति जाके लोगों की लाइफ देखो जो बहुत पुराने टाइम से परमेशों को मानते हैं कोई फरक नहीं उनमें और अविश्वासियों में उनके घर में भी वही चिक-चिक मिच-मिच चल रही जो उनके घर में चल रही क्यों वचन को seriously लिया नहीं उन्हें लगता कि इसे मसी तो हमारा ही है हम दो पुराने इसाई हैं हम दो 20 साल से प्रभू में हैं लेकिन क्या करेगा 20 साल से प्रभू में रहना अगर आपने एक भी रूह को बचाया नहीं आप एक साल में दस रूहों को भी बचा नहीं पाते दो क्या फाइदा उस क्रिश्चन होने का जीजस ने कहा जाओ और सू समच और सुनाओ सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ सब बाते मानना सिखाओ और देखो जगत के अंद तक मैं तुम्हारे साथ हूँ आप पूरा करेंगे इस वचन को आप भूल जाओ आप लाखों की तदात में हो आप सोचो कि यहावा परमेश्वर योना से बात कर रहा है दोबारा आप यह सोच लो आप भूल जाओ मैं आप सबसे बात कर रहा हूँ आप अपने आपको सोचो कि परमेश्वर आपको कह रहा है जा और स्टार्ट कर मेरा काम बहुत लोगों को लगता है कि काम स्टार्ट करने के लिए मुझे चर्च खोलनी पड़ेगी अरे चर्च में कहां रूहें बचती लोगों के पास चर्च तो उनके वज़रे लोग नहीं आते उनके पास चर्च में नहीं बाहर जाओ महलों में जाओ नगरों में जाओ चौंकों में बजारों में जाओ रेल्वे सेशन पे जाओ वहाँ बचाओ रूहों को जहाँ जरुरत है आमें हालिलुया हालिलुया colleges के बाहर जाओ schools के बाहर जाओ वहाँ जाओ बताओ आप देखेंगे लोगों को जरुरत है नशों में मर रहे हैं लोग बाप के साथ बंतिनी मा के साथ बंतिनी इंकालिया निकालते सारा दिन, नशा बेचते हैं, क्यों? क्योंकि परमेश्वर से दूर है, कारण कौन है, कारण कलीसिया है, कारण वो लोग हैं, जिनोंने कलीसियाओं को बोज नहीं दिया, कि अगर आप काम नहीं करेंगे परमेश्वर का, तो काम नहीं होगा, वो कर सकता अकेला लेकिन करेगा नहीं उसको आपकी जुरुरत है आज जब आप इस बोज को लेके जाएंगे यहां से एक खुदावन के सामने एक वाइदा कर लोगी परमिश्वर मैं अकेला चर्च नहीं आओंगा साथ लेके आओंगा गाड़ियों को लेके आओंगा अपने साथ किसी को लेके आओंगा मैं अकेला नहीं बचूँगा मैं लोगों को बचाओंगा फिर देखो जो काम फसा हुआ है वो कैसे निकलता है जो स्ट्रेस में लाइफ बीत रही है वो कैसे खुदावन उसे फ्री करता है वो तरात्मा की अगनी को रिसीव करने के लिए तयार हो जाओं वो आप पर आएगी आपके बच्चों पर यूद पर छोटों और बड़ों सब पर आएगी पजुर्गों पर आएगी छोटों प परकत आपकी है टाइम आ चुक है अपनी डेस्टिनी को चेंज करना का हाई लेवल बे जाने का और वो आपको लेके जाएगा दुनिया के बेस्ट प्लेसिस आपके लिए रचे गए बनाए गए बेस्ट जगाहे बेस्ट चीजे आपके लिए बनाए गए जैसे आप झाल